हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से आपके अपने परिवार Mech Zone में। तो यहाँ पर आज मैं एक बहुत ही छोटा सा टॉपिक आप लोगों को एक्सप्लेन करने वाला हूँ और इस वीडियो को देखने के बाद मैं चैलेंज कर सकता हूँ कि आपको इस पर्टिकुलर टॉपिक में कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा। तो आज जिस टॉपिक पे हम लोग चर्चा करेंगे वो है critical thickness of insulation. ये heat and mass transfer subject का एक बहुत ही छोटा टॉपिक है, लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक भी है उसी के साथ में। तो देखिए एक्चुअली होता क्या है, अगर हम बात करें उन वायर्स की या तार की जिसकी थिकनेस बहुत कम होती है, ठीक है, तो एक्चुअली उसमें होता क्या है, मान लीजिए उस तार में करंट बह रहा है, तो यहाँ पर जैसे एक कुछ एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे मान लीजिए कोई तार है, कोई वायर है, ठीक है, उस वायर में आपके करंट फ्लो कर रहा है, उस वायर में आपके करंट फ्लो कर रहा है, और आपको ये चीज बहुत अच्छे से पता है, अगर किसी भी वायर में करंट फ्लो करता है तो उसमें आई स्क्वायर आर टी के हिसाब से क्या जनरेट होती है, हीट जनरेट होती है। और अगर इस हीट को डेसिपेट नहीं कराया गया, कहाँ पर, एम्बिएंट में, अगर इस हीट को हमने डेसिपेट नहीं कराया तो आपके वायर का टेम्परेचर बढ़ता जाएगा, और अगर वायर का टेम्परेचर बढ़ेगा तो आपको पता है कि इसका रेजिस्टेंस भी बढ़ता है, ठीक है, ये चीजें हम लोग फिजिक्स में पढ़ चुके हैं, इसका रेजिस्टेंस बढ़ता है। अच्छा, अगर इसका रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो इसकी करंट कैरिंग कैपेसिटी क्या होगी, करंट कैरिंग, इसकी करंट कैरिंग कैपेसिटी कम हो जाएगी। तो होता क्या है, हम लोग इस तार के ऊपर एक इंसुलेटर की लेयर लगाते हैं, एक insulation की लेयर लगाते हैं, ठीक है, हम लोग यहाँ पर एक insulation की लेयर को लगाते हैं। ऑलराइट, इस insulation की लेयर को लगाने का पर्पस क्या है? इस insulation की लेयर को लगाने का सिर्फ एक ही पर्पस है कि हम इस तार में से, इस वायर में से हीट का डेसिपेशन बढ़ा दें, ठीक है, heat transfer बढ़ा दें। अब आपके दिमाग में एक ही डाउट आ सकता है कि इन जनरल अगर हम बात करते हैं इंसुलेटर्स की, तो उसका पर्पस होता है heat transfer को रोकना या heat transfer को कम करना। लेकिन यहाँ पर अभी हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से जब आप insulation की लेयर लगाते हैं तो आपका जो heat transfer है वो एक पॉइंट तक बढ़ता है, ठीक है, पहले धीरे धीरे बढ़ेगा, फिर एक पॉइंट पे जाके मैक्सिमम होगा, फिर उसके बाद अगर फिर आपको insulation की लेयर लगाते हैं तो वो डिक्रीज होने लग जाता है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए आपके पास कोई एक Cylinder है, ठीक है, आपके पास कोई एक Cylinder है, ठीक है, मान लीजिए Cylinder जब, या ये हम वायर की बात करें, जब इसकी थिकनेस बहुत कम है, ठीक है, जब इसकी थिकनेस बहुत कम है।
ठीक, ये आपका रेडियस हो गया फॉर एग्जाम्पल आर वन। अब यहां से अगर मैं हीट ट्रांसफर लिखूं और मान लीजिए इसका टेम्परेचर, इनर टेम्परेचर है टी आई और एम्बिएंट का टेम्परेचर है टी इनफाइनाइट, तो यहां से मेरा क्यू हो जाएगा, जो क्योंकि ये तार मेरा बहुत पतला है, बहुत पतला तार है, तो इसका कंडक्शन रेजिस्टेंस लगभग कुछ भी नहीं होगा, लेकिन जो भी हीट यहां से बाहर जाएगी वो बाई कन्वेक्शन जाएगी, ठीक है, कंडक्शन से हीट जो है वो कोई बाहर नहीं जाएगी। तो कन्वेक्शन से जो हीट ट्रांसफर होगा यहां पर वो होगा Q is equals to H A T I minus T infinity, Q is equals to H A T I minus T infinity. अब यहां पर H क्या है, ये कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट होगा एम्बिएंट सराउंडिंग का, और ये एरिया क्या होगा, ये हो जाएगा two pi R one into L, two pi R one into L, जहां पर Cylinder की लेंथ कितनी है, Cylinder की लेंथ है एल, इसका कर्व्ड सरफेस एरिया हो जाएगा two pi R one into L. ये केस है जब हमारा कोई insulation नहीं है, नो insulation, ठीक है, अभी हमने इसमें कोई भी insulation नहीं लगाया है, तो इतना हीट ट्रांसफर हमको यहां पर मिलेगा। अब बात करते हैं यहीं पर, अब अगर हम लोग बात करें, ठीक है, अब अगर यहां पर हम लोग बात करते हैं भाई कि हमें insulation लगाना है, अब हमने insulation लगा दिया फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, और ये इनर रेडियस था आर वन, insulation जो लगाया वो लगाया रेडियस आर टू तक, ठीक है, इनसाइड टेम्परेचर है टी वन, एम्बिएंट टेम्परेचर है टी इनफाइनाइट, ये आउटसाइड सरफेस का टेम्परेचर है टी टू। अब क्योंकि आपने एक insulation यहां पर लगाया है उसका कुछ ना कुछ रेजिस्टेंस होगा, ठीक है, तो यहां पर देखिए ये जो insulation है इसको मैं ग्रीन से मार्क कर दे रहा हूं, ये मेरा insulation है, ठीक है। अब ये जो insulation है, मान लीजिए इस insulation की थर्मल कंडक्टिविटी है के, ठीक है, और एम्बिएंट टेम्परेचर है टी इनफाइनाइट, जो एम्बिएंट का हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट है वो है H, convection heat transfer coefficient है एच। अब यहां पर अगर मैं इसका थर्मल सर्किट डायग्राम बनाऊं तो सबसे पहले मेरा इनसाइड टेम्परेचर होगा टी वन, टी वन से फिर जब हम आगे बढ़ेंगे यहां तक टी टू, ठीक है, टी वन से लेके टी टू तक जाएंगे तो हीट जो है वो बाय कंडक्शन ट्रांसफर होगी इसके बीच में, मतलब इस insulation के थ्रू। तो यहां पर लिखेंगे R thermal conduction for this insulation कितना होता है आपको पता है एल अपॉन के ए, ठीक। अब टी टू से बाहर जाएगी कहां, टी इनफाइनाइट में, टी टू से बाहर जाएगी टी इनफाइनाइट में, और इसके बीच में क्या होगा, एक कन्वेक्शन रेजिस्टेंस होगा। कन्वेक्शन रेजिस्टेंस होता है वन अपॉन एच इंटू ए, और ये हो गया आपका टी infinite. अब यहाँ पर अगर आप हीट ट्रांसफर लिखेंगे तो आपको पता है हमेशा हम टेम्परेचर डिफरेंस इसका लिखते हैं, सबसे एक्सट्रीम टेम्परेचर का डिफरेंस लेते हैं, ठीक है। तो हो जाएगा T one minus T infinity whole divided by, एक तो आपका होगा रेजिस्टेंस थर्मल कंडक्शन किसका, इस Cylinder का, फिर उसके बाद होगा आपका एम्बिएंट का जो कि आपके वायर कन्वेक्शन ट्रांसफर जिसमें हो रहा है। ये हो जाएगा L N R two divided by R one whole upon two pi K L plus one upon H into two pi R two into L, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका टोटल रेजिस्टेंस, जिसमें ये वाला पार्ट हो गया Cylinder का कंडक्शन रेजिस्टेंस और ये वाला पार्ट आपका हो गया एक्सटर्नल कन्वेक्शन जो हो रहा है उसमें जो आपका रेजिस्टेंस आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखें कि हमारे तार की जो रेडियस है वो फिक्स है, ठीक है। ये टेम्परेचर्स भी आपके फिक्स हैं, ये वाले टेम्परेचर्स भी आपके फिक्स हैं। अब अगर मुझे हीट ट्रांसफर को बढ़ाना है, मान लीजिए या मुझे ये हीट ट्रांसफर जो मिल रहा है, ये मैंने लिखा है विद insulation वाला, ये मैंने लिखा है विद insulation, ठीक है, ये है मेरा विद insulation. अगर मुझे इस हीट ट्रांसफर को चेंज करना है तो मैं क्या चीज चेंज कर सकता हूँ? मेरे पास सबसे बढ़िया ऑप्शन है कि मैं R2 को चेंज कर दूँ, मैं R2 को बढ़ाता जाऊँ और तब देखूँ कि क्या इफेक्ट आता है। तो जैसे जैसे अब क्या होगा, जैसे जैसे आप तार के ऊपर insulation की लेयर लगाते जाएँगे, एज R2 increases, जैसे जैसे R2 increase करेगा, बहुत ध्यान से देखेंगे, ये वाला पार्ट जो है, ये वाला पार्ट क्या होगा, ये इंक्रीज करेगा। अच्छा, R2 के इंक्रीज होने से ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा, जब R2 increase होगा तो वन अपॉन ये वाला पार्ट क्या हो जाएगा, ये डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। इनिशियली जब आप अपने, अ, वायर के ऊपर insulation की लेयर लगाएँगे तो आप ये चीज नोटिस करेंगे कि आपका R2 तो बढ़ रहा है, क्योंकि R2 क्या है, insulation का रेडियस है। तो ये चीज, ये वाला जो थर्मल कंडक्शन रेजिस्टेंस है Cylinder का, ये बढ़ेगा और कन्वेक्शन रेजिस्टेंस जो है वो डिक्रीज कर जाएगा। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि भाई कंडक्शन रेजिस्टेंस जो है वो इंक्रीज कर रहा है और कन्वेक्शन रेजिस्टेंस डिक्रीज कर रहा है, मतलब एक वैल्यू इंक्रीज कर रही है, एक वैल्यू डिक्रीज कर रही है। तो नेट इफेक्ट क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पर नेट इफेक्ट क्या होगा, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, हम करेंगे dQ by D R two, dQ by D R two यहाँ पर हम लोग कर देंगे और इसको इक्वेट कर देंगे जीरो के, ठीक है, मैक्सिमा मिनिमा निकालने के लिए। तो यहाँ से आपको जो मिलेगा R is equal to K upon H. R is equal to K upon H, जहां पर H क्या है, H आपके एम्बिएंट में जो फ्लूइड है उसका कन्वेक्शन हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट है, ठीक है। तो यहां पर आपको जो R मिलेगा which is equal to K by H, और यही होती है आपकी क्रिटिकल रेडियस की वैल्यू। ये क्रिटिकल रेडियस की वैल्यू है। अब ये मैथ से तो हमें समझ में आ रहा है कि भाई ये इंक्रीज कर रहा है, ये डिक्रीज कर रहा है, लेकिन एक्चुअली में हुआ क्या, जब आप insulation लगाते हैं, जब आप insulation की लेयर लगा रहे हैं वायर पे, तो आपका सरफेस एरिया बढ़ रहा है। सरफेस एरिया बढ़ेगा तो कन्वेक्शन हीट ट्रांसफर बढ़ेगा, कन्वेक्शन के द्वारा जो हीट ट्रांसफर हो रहा है वो बढ़ेगा। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हो कन्वेक्शन रेजिस्टेंस जो है वो डिक्रीज कर रहा है, और ये वाला जो इंक्रीज कर रहा है आपका कंडक्शन रेजिस्टेंस, ये लिटिल बिट इंक्रीज करता है, थोड़ा सा इंक्रीज करेगा, लेकिन आपका कन्वेक्शन रेजिस्टेंस जो है वो ड्रास्टिकली डिक्रीज करता है। तो हीट ट्रांसफर जो है बाय कन्वेक्शन ये है बढ़ जाएगा, और हीट ट्रांसफर बाय जो कंडक्शन है वो घट जाएगा, थोड़ा सा घटेगा, ठीक है, क्योंकि आपका कंडक्शन रेजिस्टेंस थोड़ा सा बढ़ रहा है और आपका कन्वेक्शन रेजिस्टेंस बहुत ड्रास्टिकली घट रहा है, ठीक है। ये फिर हमने निकाला जो क्रिटिकल वैल्यू है। क्रिटिकल वैल्यू का वो मतलब है कि आप धीरे धीरे करके insulation की लेयर को इसके ऊपर चढ़ाते गए, R2 को आप चेंज करते गए, ठीक है। तो यहां पर है treating, treating all parameters, treating all parameters as constant. हम सारे पैरामीटर्स को कांस्टेंट मान ले, सिर्फ R2 को ही मैं चेंज कर रहा हूं, क्योंकि मैं T1 को चेंज नहीं करता, T2 को चेंज नहीं करता, R1 को चेंज नहीं करूंगा। मैं सिर्फ और सिर्फ जो insulation की लेयर ऊपर लगा रहा हूं अपने वायर में उसी को मैं चेंज कर सकता हूं, ठीक है। तो सारी चीजों को कांस्टेंट मान के हमने Q को डिफरेंशिएट किया R2 के रिस्पेक्ट में, तो हमको क्या मिला, K upon H। तो यही होती है क्रिटिकल वैल्यू। क्रिटिकल वैल्यू का मतलब है कि उतनी वैल्यू तक, मतलब जैसे मान लीजिए आपके वायर का रेडियस था 3 सेंटीमीटर, ठीक है, और क्रिटिकल वैल्यू आपकी आ रही है मान लीजिए 7 सेंटीमीटर, तो 3 सेंटीमीटर और 7 सेंटीमीटर के बीच में आप अपने insulation को लगा सकते हो, insulation की लेयर को धीरे धीरे बढ़ा सकते हो। तो अप टू 7 सेंटीमीटर आपका हीट ट्रांसफर क्या होगा, इंक्रीज करेगा, लेकिन 7 पर क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा, और 7 के बाद अगर आप कुछ और लगाते हो insulation की लेयर तो ये डिक्रीज करने लग जाएगा। तो देखिए यही चीज यहां पर बताई गई है, ये आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तो यहां पर आपका जो Cylinder है इसमें इंटरनल जो सरफेस है उसका टेम्परेचर T1 है, जो एम्बिएंट है उसका T infinity temperature रखा गया है। दो रेजिस्टेंस हैं, एक थर्मल कंडक्शन रेजिस्टेंस जो कि आपके Cylinder का होगा कि Cylinder आपके जो मटेरियल से बना है, उसके बाद आपका क्या होगा, एक कन्वेक्शन रेजिस्टेंस होगा, ठीक है, एक्सटर्नल कन्वेक्शन रेजिस्टेंस होगा। तो ये जो इंटरनल, ये वाला जो रेजिस्टेंस है कंडक्शन वाला, ये किसकी वजह से है, ये आपके insulation की वजह से है। तो यहां पर देखिए दो रेजिस्टेंसेस आ रहे हैं यहां पर, जो कि है एक कंडक्शन वाला और एक कन्वेक्शन वाला।
तो जब हम R2 को बढ़ाएँगे, R0 जो है ये एक्चुअली आउटसाइड वाला जो रेडियस है, या R2 इसको आप लिख लीजिए, ये आपका थोड़ा सा बढ़ जाएगा और ये वाला पार्ट आपका घट जाएगा, ठीक है। सारे आप जो है पैरामीटर्स को कांस्टेंट मानेंगे तो आप देखेंगे यहाँ से जो भी हीट ट्रांसफर हो रहा होगा वो किसका फंक्शन होगा, वो होगा insulation का रेडियस का फंक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज हीट ट्रांसफर इस बात पे डिपेंड करेगा कि आपने कितना insulation की लेयर को लगाया है, ठीक है, आपने कितना insulation की लेयर को लगाया है। और हम हीट ट्रांसफर करा क्यों रहे हैं, हम हीट ट्रांसफर इसलिए करा रहे हैं क्योंकि जो हमारा वायर है जब उसमें करंट फ्लो करेगा तो उसमें हीट जनरेट होगी और उस हीट को डेसिपेट कराना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर नहीं कराएँगे तो उस हीट के कारण आपके वायर का टेम्परेचर बढ़ता जाएगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो एक पॉइंट पर जाके आपका वायर गल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमने जो मिला, जो क्रिटिकल वैल्यू मिली वो थी K upon H naught. H out मतलब मैंने लिखा है एच ओ, ये है कि जो बाहर जो आपके सराउंडिंग में, एम्बिएंट सराउंडिंग में जो आपका फ्लूइड है उसका कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर जब आप सॉल्व करेंगे तो क्रिटिकल वैल्यू आपको मिल गई के अपॉन एच, ठीक है, के अपॉन एच मिल गया। और फिर क्या होगा, आप ये चीज ऑब्जर्व करोगे कि अप टू अप टू जो होगा हमारा critical radius, up to critical radius हमारा हीट ट्रांसफर जो है वो इंक्रीज करता है, हीट ट्रांसफर हमारा इंक्रीज करेगा। तो एट, अगर हम लोग बात करें एट क्रिटिकल रेडियस तो heat loss will be maximum, ठीक है, हीट लॉस जो होगा एट क्रिटिकल वैल्यू वो मैक्सिमम हो जाएगा। और क्रिटिकल वैल्यू के पहुँचने के बाद अगर आप फिर कोई insulation लगाते हैं तो आपका हीट ट्रांसफर बढ़ने की बजाय घटना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पर लिखी हुई है। तो यहाँ पर आपने देखा दो पॉइंट्स हैं जो आपको रिमेंबर करने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। इसमें क्या है, पहले जब इनिशियली आपने insulation को लगाया तो आपका थर्मल कंडक्शन रेजिस्टेंस थोड़ा सा बढ़ेगा, लेकिन कन्वेक्शन जो रेजिस्टेंस है वो ड्रास्टिकली डिक्रीज करेगा। तो आपका हीट ट्रांसफर बाय कन्वेक्शन जो है बहुत तेजी से बढ़ जाएगा और हीट ट्रांसफर बाय कंडक्शन जो है वो डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है। ये कब होगा, ये इनिशियली होगा जब आप थोड़ा थोड़ा करके लेयर उसके ऊपर लगाते जाएँगे। और यहाँ पर ये वाला जो पार्ट था कन्वेक्शन रेजिस्टेंस, ये वाला पार्ट था कंडक्शन रेजिस्टेंस। अब एक चीज बढ़ रही है, एक चीज घट रही है, तो हमने क्या किया, मैथ्स को अप्लाई करके हमने मैक्सिमा मिनिमा कंडीशन से ये चेक कर लिया कि ऐसी कौन सी वैल्यू होगी रेडियस की, कौन से रेडियस की, insulation के रेडियस की, जिस पर हमारा हीट ट्रांसफर मैक्सिमम होगा। तो वो वैल्यू निकल के आई, क्रिटिकल वैल्यू जो है हमारी के अपॉन एच, जो है हमारी के अपॉन एच।
अब क्या होगा, अगर क्रिटिकल वैल्यू के बाद आप कोई और insulation जोड़ते हो तो हीट ट्रांसफर आपका घटने लग जाता है। क्यों घटेगा? क्योंकि अब ये रिवर्स इफेक्ट होने लग जाएगा कि आपका कंडक्शन रेजिस्टेंस बहुत तेजी से ड्रास्टिकली इंक्रीज कर जाएगा और convection resistance little bit decrease कर जाएगा। तो अब रिवर्स उल्टा इफेक्ट होने लग जाता है कहां पर, क्रिटिकल वैल्यू के बाद में, ठीक है। तो यहां पर अब अगर आप ग्राफ देखें तो इस तरीके का कुछ ग्राफ आपको देखने को मिलेगा। ये बहुत इंटरेस्टिंग ग्राफ है। यहां पर आप देखेंगे ये वो पॉइंट है जब आपका कोई insulation नहीं था, ये आपका वो पॉइंट है जब कोई insulation नहीं था। फिर धीरे धीरे आपने क्या किया, धीरे धीरे आपने insulation की लेयर को लगाना स्टार्ट किया, insulation की लेयर को लगाना स्टार्ट किया। धीरे धीरे आपका, हम लोग यहां पर Q versus R radius of insulation का ग्राफ प्लॉट करेंगे। तो धीरे धीरे जब insulation की लेयर बढ़ेगी तो आप देख रहे हैं कि हीट ट्रांसफर बढ़ रहा है। एक पॉइंट पे आके मेरा हीट ट्रांसफर मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है। एक पॉइंट पे आके हीट ट्रांसफर मैक्सिमम हो जाएगा। वो पॉइंट कौन सा होगा, वो हो जाएगा क्रिटिकल वैल्यू आरसी, ठीक है। जो रेडियस ऑफ insulation होगा उसकी क्रिटिकल वैल्यू पर हीट ट्रांसफर मैक्सिमम होगा। अब क्या होगा, इसके बाद अगर आप फिर कोई insulation लगाते हैं, लेयर लगाते हैं, तो आपका हीट ट्रांसफर डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा। और डिक्रीज होते होते ये एक उस पॉइंट पर पहुंचेगा जहां पर आपको उतना ही हीट ट्रांसफर मिल रहा था जब आपका कोई insulation नहीं लगा था, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, तो यहां पर ये जो पॉइंट है जहां पर आपको उतना ही हीट ट्रांसफर मिल रहा है जितना कि आपका तब मिल रहा था जब कोई भी insulation नहीं लगाया था, तो इस पर्टिकुलर रेडियस की वैल्यू को हम कहते हैं क्रॉस ओवर रेडियस। इस पर्टिकुलर रेडियस की वैल्यू को हम बोलते हैं क्रॉस ओवर रेडियस। तो क्रॉस ओवर रेडियस हमारी वो वैल्यू है कि जहां पर आपको उतना ही हीट ट्रांसफर मिलेगा जितना कि आपका तब था जब आपने कोई भी insulation नहीं लगाया था, ठीक है। तो ये पूरा फंडा है किस तरीके से हीट का ट्रांसफर वेरी कर रहा है जब आपके तार में आप insulation की लेयर लगाते हैं। तो यहां पर जब हम फिन्स पढ़ते हैं तो फिन्स में जो इंसुलेटिंग, फिन्स में क्या होता है, लोग कहते हैं वो इंसुलेटर है, नहीं, फिन्स जो है वो इंसुलेटिंग मटेरियल नहीं होते क्योंकि वहां पर उसकी थर्मल कंडक्टिविटी ज्यादा होनी चाहिए। क्यों ज्यादा होनी चाहिए? ताकि उसकी इफेक्टिवनेस ज्यादा हो। तो ऐसे ही छोटे छोटे टॉपिक्स मैं आप लोगों के लिए लाऊंगा ताकि आपका थोड़ा सा इंटरेस्ट जो है वो बना रहे मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, ठीक है। और ये बहुत अच्छे टॉपिक्स हैं, बहुत छोटे छोटे टॉपिक्स हैं। तो किस तरीके से वेरी कर रहा है मेरा हीट ट्रांसफर ये आप देख चुके हैं। और अगर हम लोग बात करें कि critical thickness की एप्लीकेशंस कौन से पॉइंट पे होती है, तो स्फेरिकल इलेक्ट्रॉनिक्स में यहां पर ये यूज किया जाता है, ठीक है। आपको पता है इलेक्ट्रॉनिक जो डिवाइसेस होते हैं उसमें भी हमारा हीट ट्रांसफर जो होता है हमें कराना पड़ेगा, क्योंकि अगर टेम्परेचर एक वैल्यू से एक्सीड हो गया तो हमारा मटेरियल जो है वो फेल कर जाएगा। दूसरा होता है हमारा पावर ट्रांसमिशन केबल्स, जो हमारे बिजली के तार होते हैं जो कि बिजली को एक से दूसरी जगह ले जाते हैं, उसमें भी insulation लगाना पड़ता है, क्योंकि यहाँ पर जब तार में करंट बह रहा है तो जूल्स लॉ के अकॉर्डिंग यहाँ पर हीट जनरेट होती है, और अगर इस हीट को हमने डेसिपेट नहीं कराया तो ये हमारा तार जो है वो उसका टेम्परेचर बढ़ता जाएगा और एक पॉइंट पे जाके वो फेल कर जाएगा। ठीक है, तो जितनी यहाँ पर इंपॉर्टेंट बातें थी मैंने आपको सारी बातें यहाँ पर बताई, और ये भी चीज बताया कि क्या चीज इंक्रीज कर रही है, क्या चीज डिक्रीज कर रही है। मैथ से भी आप इस चीज को देख सकते हैं। देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल यहाँ पर ये जो इक्वेशन होता है, इससे आप ये चीज देख सकते हो कि भाई क्या चीज इंक्रीज करेगी और क्या चीज डिक्रीज करेगी। तो मैथ से भी आप इस चीज को जज कर सकते हो। उसके अलावा जो क्रॉसओवर रेडियस है वो बहुत इंपॉर्टेंट एक टर्म है, क्योंकि क्रॉसओवर रेडियस आपकी insulation के रेडियस की वो वैल्यू है जहाँ पर आपको उतना ही हीट का ट्रांसफर मिल रहा है जितना आपको कब मिला था जब आपका कोई भी insulation नहीं लगाया गया था। ठीक है, और डिफरेंशिएशन करके मैक्सिमा मिनिमा से आप ये चीज निकाल सकते हो। तो ये जो के अपॉन एच है ये है Cylinder के लिए, ये है आपका Cylinder के लिए। सेम केस अगर आप Sphere के लिए लिखते हो तो उसकी क्रिटिकल रेडियस आता है टू के अपॉन एच नॉट. ठीक है, टू के अपॉन एच यहाँ पर हो जाएगा। इस फॉर्मूले में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात क्या है, ये जो के है ये आपके insulation की थर्मल कंडक्टिविटी है। ये जो के है ये आपके insulation की थर्मल कंडक्टिविटी है, और ये जो एच है ये है कन्वेक्टिव heat transfer coefficient. ठीक है, कन्वेक्टिव heat transfer coefficient किसका, ये है एम्बिएंट फ्लूइड का। किसका, एम्बिएंट का। ठीक है, तो यहाँ पर इस फॉर्मूले में यही एक दो चीजें, कुछ पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो I hope को आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इसको लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। तो ऐसे ही छोटे-छोटे टॉपिक्स जो आपके पूरे मैकेनिकल इंजीनियरिंग में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं, इसमें कुछ छुपा हुआ कॉन्सेप्ट होता है या कुछ ऐसा मजेदार चीजें होती हैं, तो वो मैं आप लोगों के लिए इसी तरीके से प्रेजेंट करूँगा। तो thank you so much, have a great day.